गुड मॉर्निंग दोस्तों, आपका एक बार फिर स्वागत है आपके अपने चैनल Dailydoseofinvestment में। हर मॉर्निंग की तरह एक बार फिर से मैं आपके लिए investment के पर्पज से एक इंपॉर्टेंट स्टॉक लेके आऊँ। दोस्तों आज हम जिस कंपनी के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं ये एक इंजीनियरिंग कंपनी है, लेकिन कंपनी आप कह सकते हैं एक तरीके से प्रॉक्सी है renewable एनर्जी के सेगमेंट में। तो दोस्तों मुझे लगता है कि आने वाले कुछ टाइम में ये कंपनी काफ़ी शानदार तरीके से परफॉर्मेंस कर सकती है, क्योंकि काफ़ी हाई स्पीड से कंपनी करंटली ग्रो करी है। इसके अलावा कंपनी ने रिसेंटली दोस्तों काफ़ी बड़े तरीके से कैपेसिटी Expansion किया है और फ्यूचर में भी इसका कैपेसिटी Expansion लगातार जारी रहने वाला है। और इसके साथ साथ रिसेंटली जो स्टॉक के प्राइस में करेक्शन आया है, ये हमें यहाँ पे लॉन्ग टर्म में बाय करने की काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहा है। तो मैं चाहता हूँ दोस्तों आप पूरी वीडियो लास्ट तक देखिए, जिससे आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट डिटेल मिस आउट ना हो। अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप लोग की कोई भी स्टॉक से रिलेटेड क्वेरी होती है या अगर आप लोग मार्केट आवर्स के दौरान मेरे से कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप मेरा जनरल Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे जनरल Telegram Channel का लिंक आपको हर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा जैसा कि मैं आपको हर मॉर्निंग में इन्फॉर्म करता हूँ, अगर आप लोग को चैनल की मेंबरशिप लेनी है तो आपको Join Button पर क्लिक करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये Join Button देखिए आपको विजिबल होगा अपनी स्क्रीन पे सामने। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे आपको अलग अलग टायर्स की मेंबरशिप देखने को मिलेंगी। आप इसमें से कोई सी मेंबरशिप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको यहाँ पे कुछ खास प्रिविलेजेस मिलेंगी, लेकिन प्रिविलेजेस के बारे में बताने से पहले दोस्तों मैं आपको यहाँ पे लास्ट मेंबरशिप के बारे में बताना चाहता हूँ। यहाँ पे फोर्थ मेंबरशिप है प्लेटिनम इन्वेस्टर वाली। ये सिर्फ उन लोग के लिए जिनको अपने लॉन्ग टर्म का पोर्टफोलियो बनाना है या अपने करंट पोर्टफोलियो में कुछ चेंजेस कराना है। तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं अपने लॉन्ग टर्म का पोर्टफोलियो बनाने में तो आप अपना पोर्टफोलियो मुझे मेल कर सकते हैं। मेरा ईमेल एड्रेस आपको स्क्रीन में सामने देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया आप लोग को यहाँ पे दो एडवांटेज मिलेंगी। आपने इन चारों में से कोई सी मेंबरशिप ले रखी होगी तो सबसे पहली एडवांटेज दोस्तों आपको ये मिलेगी कि चैनल की मेंबरशिप लेने के बाद आपको अपनी स्क्रीन में यहाँ पे मेंबरशिप टैब विजिबल होगा। इस मेंबरशिप टैब के अंदर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के ऊपर डिटेल वीडियोज देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों मेंबरशिप टैब की शुरुआत देखिए मैंने इस साल की शुरुआत से की थी। तो इस मेंबरशिप टैब के अंदर दोस्तों मैं आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के ऊपर डिटेल वीडियोस पोस्ट करता हूँ। और यहाँ पे हमारा एम रहता है इस तरह के माइक्रो कैप, स्मॉल कैप और नैनो कैप स्टॉक्स में बाय करने का, जो फंडामेंटली अच्छी क्वालिटी के हों और जो हमें काफ़ी शानदार तरीके से मल्टी बैगिंग करके दे सकें। इस साल दोस्तों हमने काफ़ी ऐसी कंपनियों में बाय किया है जिसमें हमने शानदार तरीके से मल्टी बैगिंग की है। तो अगर आपको भी ऐसे इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के ऊपर वीडियोस देखनी है तो चैनल की मेंबरशिप लेने के बाद आप यहाँ पे मेंबरशिप टैब को चेकआउट कर सकते हैं। मैंने दोस्तों रिसेंटली देखिए आपको कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स सजेस्ट किए थे जिनमें हम करंटली अभी भी पोजीशन बिल्ड करना है, तो आप उन स्टॉक्स के ऊपर भी डिटेल वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको दूसरी एडवांटेज ये मिलेगी चैनल की मेंबरशिप लेने की कि यहाँ पे आपको मेरा स्पेशल Telegram Channel ज्वाइन करने का मौका मिलेगा। तो इस Telegram Channel को ज्वाइन करने के लिए आपको मेंबरशिप लेने के बाद पोस्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग पोस्ट पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे सबसे पहले लिंक मेरे इसी स्पेशल Telegram Channel का मिलेगा। इस लिंक के थ्रू दोस्तों आप मेरा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं। अब इस Telegram Channel का दोस्तों मकसद देखिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे कई बार ऐसा होता है कि मुझे आप लोग को मार्केट आवर्स के दौरान कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक सजेस्ट करने पड़ते हैं, या कई बार दोस्तों ऐसा क्रिटिकल टाइम होता है कुछ स्टॉक्स को बाय करने का मार्केट आवर्स के दौरान। तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन मैं आपको बार बार देखिए वीडियो बना के तो बता नहीं सकता, तो इसलिए यहाँ पे मैंने Telegram Channel शुरू कर रखा है।
इसके अलावा दोस्तों कई स्टॉक्स के ऊपर देखिए डिटेल वीडियो बनाने में और रिसर्च करने में टाइम लग जाता है, तो मैं पहले ही आपके साथ उसके इंपॉर्टेंट चार्ट्स यहाँ पे इस Telegram Channel पे शेयर करता हूँ। मैंने दोस्तों पिछले दो तीन हफ्तों में देखिए आपके लिए तीन चार स्टॉक्स के ऊपर इंपॉर्टेंट चार्ट शेयर किए हैं। इसमें से एक स्टॉक जो मैंने आपके साथ तीन चार दिनों पहले शेयर किया था, उसमें यहाँ पे चार दिनों में फिफ्टीन परसेंट का पॉजिटिव मोमेंटम आ चुका है। और मैंने आपको चार्ट्स में क्लियरली बताई थी कंपनी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल, और वो सारी इंपॉर्टेंट डिटेल आपको इसी Telegram Channel के अंदर देखने को मिलेगी। तो अगर आप लोगों ने चैनल की मेंबरशिप ले रखी है तो आपको स्पेशल Telegram Channel ज्वाइन करना भूलना नहीं है। इसके अलावा दोस्तों मैंने आपके लिए देखिए मंडे के दिन एक इंपॉर्टेंट स्टॉक के ऊपर वीडियो पोस्ट की थी। ये स्टॉक हमने पहले से बाय कर रखा है क्योंकि ये स्टॉक मैंने अपने यूट्यूब चैनल के मेंबर्स को काफ़ी पहले सजेस्ट कर दिया था। हमने यहाँ पे हंड्रेड परसेंट से ऊपर की रिटर्न बना ली है, लेकिन यहाँ पे अभी भी काफ़ी तगड़ा स्कोप है दोस्तों स्टॉक में लॉन्ग टर्म के लिए ग्रोथ का, क्योंकि एक माइक्रो कैप कंपनी है। तो यहाँ पे आप थंबनेल में चेकआउट कर सकते हैं। ये कंपनी दोस्तों इस टाइम पे केटर कर रही है पावर सेक्टर को, टेलीकॉम सेक्टर को, डिफेंस सेक्टर को और साथ में साइबर सिक्योरिटी स्पेस को। तो ये सारे सेगमेंट काफ़ी बड़े तरीके से ग्रो कर रहे हैं। तो अगर आप लोग दोस्तों स्टॉक में इंटरेस्टेड हैं तो इसके ऊपर मैंने आपके लिए डिटेल वीडियो पोस्ट की है, उसको आप चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा भी दोस्तों पिछले एक आध हफ्तों में मैंने आप लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के ऊपर वीडियोस पोस्ट किए हैं, आप उनको भी चेकआउट कीजिए, वहाँ पे भी बाय करने की काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो ये तो दोस्तों मैंने आपको चैनल की मेंबरशिप की एडवांटेज के बारे में कुछ बताया, और यहाँ पे मैंने मंडे के दिन जो जनरल रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए एक इंपॉर्टेंट स्टॉक पोस्ट किया था इसके बारे में इंफॉर्मेशन बताई। अब मैं आपको इसे लेकर चलता हूँ आज के हमारे इंपॉर्टेंट स्टॉक में। दोस्तों आज हम जिस स्टॉक के ऊपर इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं इस कंपनी का नाम है KP Green Engineering। तो ये कंपनी इस टाइम पे केपी ग्रुप को बिलोंग करती है। आप सब लोग को पता है दोस्तों, मैंने आपको पहले भी देखे केपी ग्रुप के कुछ स्टॉक सजेस्ट किए हैं, जैसे केपीआई ग्रीन हो गया या उसके अलावा केपी एनर्जी हो गया। तो इस तरीके से जो KP Green Engineering है ये भी लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छी बेट है। यहाँ पे दोस्तों आप कह सकते हैं कंपनी एक तरीके से वन स्टॉप सोल्यूशन प्रोवाइड करती है इस टाइम पे सस्टेनेबल renewable एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। तो अब दोस्तों मैं आपको कंपनी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बेसिक डिटेल चेकआउट कराता हूँ। तो सबसे पहले अगर आप देखें करंटली जो कंपनी की Facility है इस टाइम पे ये फैली हुई है टू लाख स्क्वायर फीट में, तो ये काफ़ी शानदार तरीके से फैली है। इस टाइम पे दोस्तों जो इसकी देखिए कैपेसिटी है, एग्जिस्टिंग कैपेसिटी आप कह सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग की, ये fifty three thousand million ton per annum की है। इसके अलावा रिसेंटली देखिए प्रपोज जो कैपेसिटी एक्सपेंशन है कंपनी का, जो यहाँ पे कंपनी का होने वाला है ninety thousand metric ton per annum का होने वाला है। तो ये एक्सपेंशन होने वाला है दोस्तों हॉट डिप गैल्वेनाइज प्लांट का, जो ऑटोमेटेड होगा और इनकैप्सुलेटेड होगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे two lakh ninety four thousand million ton per annum के हिसाब से प्रपोज ग्रीनफील्ड एक्सपेंशन भी होने वाला है कंपनी का, इसकी जो करंट कैपेसिटी है उसका। तो यहाँ पे ये होता हुआ दिखेगा आपको गुजरात के अंदर। अब दोस्तों मैं आपको KP Green Engineering के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन चेकआउट कराता हूँ। फॉर्मली देखिए कंपनी को जाना जाता था केपी बिल्डकॉन प्राइवेट लिमिटेड के नाम से। इसके बाद कंपनी का नाम चेंज हुआ और ये करंटली जैसे मैंने आपको बताया जो फ्लैगशिप ग्रुप है इस टाइम पे केपी ग्रुप उसकी कंपनी है। तो कंपनी की शुरुआत की थी दोस्तों डॉक्टर फारूक जी पटेल ने, इन्होंने स्टार्ट किया था business KP green engineering limited के साथ नाइनटीन नाइन्टी फोर में, और इसके बाद लेटर इन्होंने एक बिजनेस को कन्वर्ट किया था यहाँ पे प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के रूप में टू थाउजेंड वन में। कंपनी दोस्तों इस टाइम पे मेनली प्रोवाइड करती है in house fabrication, hot dip galvanization facilities जो एनेबल करती है इस टाइम पे टेलर मेड सोल्यूशंस को, और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लाइंट्स हैं, बड़े बड़े क्लाइंट्स जिनको इस तरह के इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स की सप्लाई करती है।
यहाँ पे एंड टू एंड सोल्यूशन भी प्रोवाइड करी कंपनी कैरिंग आउट करके इंजीनियरिंग, डिजाइनिंग के, फैब्रिकेशन के, गैल्वेनाइजेशन के और डिप्लॉयमेंट के प्रोजेक्ट्स को। तो ये कंपनी का मेन बिजनेस इसी के अंदर आता है। इसकी डिटेल मैं आपको आगे भी चेकआउट कराऊंगा। इसके साथ साथ दोस्तों कंपनी देखिए इस टाइम पे इक्विप्ड है केटर करने के लिए हैवी इंजीनियरिंग सेक्टर को, जैसे renewable एनर्जी का सेक्टर हो गया, ट्रांसमिशन का सेक्टर हो गया, टेलीकॉम का सेक्टर हो गया। और आप सब लोग को पता है ये सारे के सारे सेक्टर इस टाइम पे काफ़ी फास्ट स्पीड से ग्रो कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे करंटली जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ है इनको काफ़ी शानदार तरीके से बैक कर रही है। इसके अलावा कंपनी का जो प्रपोज टाइम पे दोस्तों बिल्ड होने वाली कैपेसिटी यहाँ पे ninety thousand metric ton per annum के हिसाब से ये हॉट डिप गैल्वेनाइजेशन प्लांट है, जैसे मैंने आपको इससे पहले भी चेकआउट कराया। तो यहाँ पे जो एक्सपेंशन होगा इस टाइम पे कंपनी की प्रेजेंस को रोड में, रेल में और इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के अंदर भी बढ़ाता हुआ दिखेगा। इसके अलावा केपी इंजीनियरिंग को दोस्तों इस टाइम पे काफ़ी शानदार तरीके से देखिए एक्सपर्टीज हासिल है यहाँ पे प्रोवाइड करने के लिए कस्टमाइज सोल्यूशन इंजीनियरिंग और स्टील इंफ्रास्ट्रक्चर में। इसको कंपनी एनहांस करके यहाँ पे टेक्नोलॉजिकली अपग्रेड करने वाली है। यहाँ पे कैपेसिटी बढ़ के हो जाएगी दोस्तों two lakh ninety four thousand million ton per annum के हिसाब से, और ये कैपेसिटी दोस्तों यहाँ पे इंक्रीज होकर हो जाएगी two lakh ninety four thousand million ton per annum. और ये पूरा का पूरा प्रोजेक्ट दोस्तों जिस स्पेस में होगा देखिए उसकी यहाँ पे आपको एरिया दिखेगा six point nine four lakh square feet का। और पोस्ट एनहांसमेंट जो कंपनी की टोटल कैपेसिटी हो जाएगी यहाँ पे three lakh forty seven thousand million ton per annum के हिसाब से हो जाएगी, जिसमें पूरा एरिया अगर आप देखें जो कवर होगा इसकी फैसिलिटी का ये eight point nine four lakh square feet का होगा। दोस्तों आप खुद इमेजिन कर सकते हैं जो टू लाख स्क्वायर फीट में जो करंट कैपेसिटी है कंपनी की, ये देखिए इतने बड़े एरिया में eight point nine four lakh square feet में फैल जाएगी। और साथ में कंपनी की जो करंट कैपेसिटी है यहाँ पे fifty three thousand million ton per annum के हिसाब से ये बढ़ के यहाँ पे three lakh forty seven thousand हो जाएगी। तो आप लोग कह सकते हैं कैपेसिटी लगभग यहाँ पे साढ़े छः गुना बढ़ जाएगी। तो कितनी शानदार तरीके से दोस्तों कैपेसिटी बढ़ने के कारण यहाँ पे कंपनी में भी आपको काफ़ी शानदार तरीके से इसके रेवेन्यू में जंप आता हुआ दिख सकता है। इसके कारण यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छी बेट हो सकती है। अब मैं आप लोग को कुछ और इंपॉर्टेंट डिटेल चेकआउट कराता हूँ। यहाँ पर दोस्तों अगर आप देखें इस टाइम पे KP Green Engineering को हम एक स्नैपशॉट में देखते हैं तो यहाँ पे 24 साल की हिस्ट्री है कंपनी की, और कंपनी काफ़ी शानदार तरीके से इस तरह के इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स को यहाँ पे कंप्लीट करती हुई आई है। आईएसओ के इसके पास सर्टिफिकेशन है। इसके अलावा कंपनी का यहाँ पे जो करंटली अप्रूव्ड वेंडर है दोस्तों इस टाइम पे गेटको है इसके अंदर, और एचडीजी ट्रांसमिशन लाइन के लिए जो यहाँ पे अप टू 440 किलो वोल्ट की होगी। और इसके अलावा जीआई अर्थिंग स्ट्रिप्स के लिए जो मेजर करेंगी 75 टू 10 एम एम की और 15 टू 6 एम एम की। यहाँ पे इसके अलावा दोस्तों एचडीजी केबल होती है, देखिए जो उनकी ट्रेज होती हैं इनको भी कंपनी यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग करती है। तो यहाँ पे गेटको का एक अप्रूव वेंडर है जो कंपनी के लिए काफ़ी पॉजिटिव बात है। इसके अलावा दोस्तों कंपनी करंटली एक अप्रूव वेंडर है बीएसएनएल की भी। तो कंपनी करंटली दोस्तों बीएसएनएल के लिए देखिए सेलुलर टावर सिस्टम्स जो रेंज करते हैं यहाँ पे ट्वेंटी, थर्टी और फोर्टी मीटर्स के, इनको यहाँ पे बताती है। इसके अलावा कंपनी करंटली अप्रूव वेंडर है जीएनएफसी की। इसके अंदर कंपनी देखिए इनके लिए जीआई अर्थिंग और स्ट्रिप्स का और यहाँ पे केबल ट्रेस का काम करती है। इसके अलावा दोस्तों अप्रूव वेंडर है कंपनी ईआईएल की, जिसे आप कह सकते हैं इंजीनियरिंग इंडिया लिमिटेड। यहाँ पे कंपनी इनके लिए केबल ट्रेस का काम करती है। इसके अलावा कंपनी दोस्तों लास्टली यहाँ पे अप्रूव वेंडर है महाट्रांसको की। इसके अंदर कंपनी देखिए एच ट्रांसमिशन लाइन्स टावर लगाती है। इसके अलावा सबस्टेशन गैंट्रीज और इक्विपमेंट सपोर्ट स्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है, अर्थिंग स्ट्रिप्स प्रोवाइड करती है, केबल ट्रेस प्रोवाइड करती है अप टू 220 किलो वोल्ट के। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको कुछ और इंपॉर्टेंट डिटेल दिखाई इसके अप्रूव वेंडर्स के द्वारा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में हम चेकआउट करते हैं जो कंपनी का करंट Product portfolio है किस तरह का दिखता है। तो आप लोग कह सकते हैं दोस्तों renewable एनर्जी की फील्ड में और पावर की फील्ड में काफ़ी शानदार तरीके से डाइवर्सिफाइड Product portfolio कंपनी का। तो सबसे पहले दोस्तों आपको देखेंगे solar module mounting structure. Company काफ़ी शानदार तरीके से यहाँ पे सोलर एनर्जी के लिए इस तरह के स्ट्रक्चर को लगाती है। इसके अलावा आपको दिखेगा यहाँ पे विंड मिल लेटेस्ट टावर्स। यहाँ पे कंपनी विंड मिल के लिए भी इस तरह के इंपॉर्टेंट टावर्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है। यहाँ पे उसके अलावा दोस्तों आपको मेटल बीम क्रैश बैरियर्स दिखेंगे जो यहाँ पे रोड्स में लगाए जाते हैं, ये भी कंपनी इस टाइम पे लगाती है। यहाँ पे सोलर रूफटॉप इंस्टॉलेशन दिखेंगे आपको, इसका भी कंपनी काम करती है। ऑप्टिकल फाइबर फॉल्ट रेक्टिफिकेशन होता है, इसका भी काम कंपनी यहाँ पे करती है। यहाँ पे आपको सबस्टेशन इक्विपमेंट स्ट्रक्चर होगा, कंपनी ये भी लगाती हुई दिखेगी। इसके बाद दोस्तों कंपनी का जो नेक्स्ट प्रोडक्ट वर्टिकल है यहाँ पे ट्रांसमिशन लाइन टावर्स का है, कंपनी यहाँ पे ट्रांसमिशन लाइन टावर्स भी लगाती है। इसके बाद आता है यहाँ पे टेलीकॉम टावर का स्ट्रक्चर, कंपनी यहाँ पे ये स्ट्रक्चर भी प्रोवाइड करती है। तो यहाँ पे हमें टेलीकॉम फील्ड में भी कंपनी डाइवर्सिफाइड दिखेगी। और जैसे मैंने आपको दिखाया दोस्तों बी एस एन एल ने इसको एक अप्रूव वेंडर के रूप में सेलेक्ट कर रखा है, तो ये भी कंपनी के लिए काफ़ी पॉजिटिव बात है। यहाँ पे पूलिंग सबस्टेशन डेवलपमेंट भी करती है कंपनी, गैल्वेनाइजेशन का वर्क करती है। इसके अलावा कंपनी यहाँ पे आइसोलेटर दोस्तों एच वी डिस्कनेक्टर्स का काम करती है। यहाँ पे कंपनी केबल ट्रेस और यहाँ पे अर्थिंग मटेरियल्स का भी काम करती है। इसके अलावा सी एन जेड परलिन और पी ई बी का भी कंपनी काम कर रही है। तो ये कंपनी का करंट प्रोडक्ट वर्टिकल है दोस्तों। और यहाँ पे जो कंपनी कैपेसिटी एक्सपेंशन कर रही है, कंपनी आपको नए प्रोडक्ट्स में भी यहाँ पे उतरती हुई दिखेगी। तो क्लियरली आपने देख लिया दोस्तों यहाँ पे renewable एनर्जी के फील्ड में चाहे सोलर हो गया, विंड हो गया, या आपको देखिए रोड की साइड को भी यहाँ पे जो मेटल क्रैश बैरियर दिखेंगे इस तरह के प्रोजेक्ट्स करती हुई दिख रही कंपनी। उसके अलावा यहाँ पे पावर के क्षेत्र में दोस्तों ऑप्टिकल फाइबर हो गया, चाहे यहाँ पे सबस्टेशन इक्विपमेंट स्ट्रक्चर हो गया, ट्रांसमिशन लाइन्स हो गई, या टेलीकॉम के फील्ड में भी कंपनी काम करती हुई दिख रही है। तो काफ़ी शानदार तरीके से कंपनी का Product portfolio अलग अलग इंडस्ट्रीज में फैला हुआ दिख रहा है आपको। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में चेकआउट करते हैं दोस्तों वन स्टॉप सोल्यूशन है इस टाइम पे company sustainable renewable energy infrastructure की। अगर आप देखें दोस्तों किस तरह से कंपनी इस पूरी वैल्यू चेन में है, तो यहाँ पे देखिए ट्रांसमिशन टावर के अंदर आती है क्योंकि कंपनी इसके इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग कर रही है। यहाँ पे विंड पार्क के अंदर कंपनी काम करती है, सोलर पार्क्स में कंपनी काम करती है, हाई मस्ट और यहाँ पे क्रैश बैरियर्स के अंदर कंपनी काम करती है। मोबाइल टावर्स के लिए मैंने आपको दिखाया है यहाँ पे किस तरह से मैन्युफैक्चरिंग करती है। यहाँ पे रेलवे के क्रैश बैरियर भी कंपनी बनाती है। उसके अलावा प्री इंजीनियरिंग बिल्डिंग्स है, इनके अंदर भी कंपनी काम करती है। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं renewable एनर्जी के पूरे के पूरे यहाँ पे वैल्यू चेन में कंपनी दिखती है। और इस कंपनी की दोस्तों एक एडवांटेज ये है कि एक इंजीनियरिंग कंपनी है, तो जिसके कारण इसकी सर्विसेज काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्रीज में एक्सटेंड करती हैं। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में चेकआउट करते हैं दोस्तों प्रपोज जो प्रोडक्ट वर्टिकल है जो इसके आने वाले हैं आगे को। तो इसके अंदर सबसे पहला प्रोडक्ट आता है विंड मिल ट्यूबुलर टावर्स। इसके बाद आता है ट्रांसमिशन लाइन मोनोपोल्स। यहाँ पे आपको दिखेगा हाई मस्ट पोल्स और लाइटिंग पोल्स। उसके अलावा यहाँ पे हैवी फैब्रिकेशन का भी कंपनी काम करने वाली है। यहाँ पे आपको ग्रेटिंग करती हुई दिखेगी कंपनी और प्री इंजीनियरिंग बिल्डिंग्स की भी मैन्युफैक्चरिंग करती हुई दिखेगी। तो जैसा मैंने आपको बताया कंपनी कैपेसिटी एक्सपेंशन इसलिए करी है दोस्तों क्योंकि काफ़ी शानदार तरीके से यहाँ पे डिफरेंट तरह के और नए तरह के प्रोडक्ट्स में कंपनी एंटर करने वाली है।
अब दोस्तों मैं आपको लेकर चलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में अगर आप चेकआउट करें, यहाँ पे हम कंपनी के क्लाइंट्स को चेकआउट करते हैं, किन किन इंपॉर्टेंट और बड़े क्लाइंट्स को इस टाइम पे कंपनी अपनी सर्विस प्रोवाइड करती है। तो सबसे पहले आपको दिखेगा यहाँ पे महाट्रांसको, उसके बाद यहाँ पे आपको मेघामी ऑर्गेनिक्स जैसी कंपनी दिखेंगी, यहाँ पे आपको मेघमणि फाइन केम लिमिटेड दिखेगी, यहाँ पे मोजर बियर दिखेगा, यहाँ पे नोकिया सीमेंस नेटवर्क दिखेगा, यहाँ पे पीए इंडस्ट्री जैसी केमिकल कंपनियाँ जो बड़ी कंपनियाँ ये आपको दिखेंगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको दिखेगा रोटो एमजेजी, यहाँ पे आपको सीमेंस दिखेगा, यहाँ पे आपको ट्रांसमैक्स सिलॉक्स दिखेगा। इसके बाद आपको एसआरएफ जैसी बड़ी कंपनी दिखेंगी जो केमिकल कंपनी है, सुजलॉन ग्रुप दिखेगा यहाँ पे आपको, आपको टैगरोज ग्रुप दिखेगा जो केमिकल कंपनी है। इसके बाद हम और क्लाइंट्स को चेकआउट करते हैं तो यहाँ पे आपको टाटा इंडिकॉम दिखेगा, यहाँ पे टाटा ग्रुप दिखेगा, टॉरेंट फार्मा है, वोडाफोन है, विप्रो जैसी बड़ी कंपनियां दिख रही है आपको, जाइडस कैडिला दिख रही है, एबीबी जैसे बड़े ग्रुप है यहाँ पे, एयरटेल हो गया, अतुल केमिकल्स हो गया, यहाँ पे बोडाल केमिकल्स हो गया, बीएसएनएल कंपनी हो गई, कोरामंडल हो गया जो पूरा ग्रुप है इस टाइम पे, जीएसीएल हो गया, उसके अलावा गेटको हो गया। इसके बाद यहाँ पे आपको इंडस टावर दिखेगा, इप्का लैब दिखेगा, यहाँ पे केपी एनर्जी दिखेगा जो इसी की ग्रुप की कंपनी है। इसके बाद आपको कई और क्लाइंट्स दिखेंगे दोस्तों इंपॉर्टेंट, जैसे एल टी ग्रुप हो गया, यहाँ पे एल एन टी, यहाँ पे आपको लुपिन दिखेगा। इस तरीके से आप क्लियरली देख सकते हैं कितने शानदार क्लाइंट है इस टाइम पे, बड़ी बड़ी कंपनियाँ अलग अलग सेगमेंट्स में, चाहे केमिकल सेक्टर हो गया, यहाँ पे इंजीनियरिंग के सेगमेंट में हो गई, फार्मा के सेक्टर में हो गई, पावर के सेक्टर में हो गई, ये सब इसकी इस टाइम पे क्लाइंट्स दिखेंगे आपको। तो यहाँ पे काफ़ी बड़ी क्लाइंट की लिस्ट है कंपनी की, जो कंपनी को एक यूनिक पोजीशन पे लाती है। अब मैं आपको निकलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में चेकआउट करते हैं दोस्तों, इसका ग्लिम्स लेते हैं जो अपकमिंग Expansion होने वाला है कंपनी की Facility का, ये कहाँ पे होने वाला है, इसकी आपको पिक्चर्स भी दिखेंगी। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, पहले पार्ट में आपको दिख रहा है किस हिसाब से यहाँ पे काम चल रहा है। यहाँ पे काम शुरू हो चुका है, आप कह सकते हैं काफ़ी हद तक देखिए काम आगे बढ़ चुका है। यहाँ पे इस तरह के देखिए कॉम्प्लेक्स दिखेंगे जब ये बन के कंप्लीट हो जाएंगे KP Green Engineering Ltd के। और आपको दोस्तों ये भी पता होना चाहिए कि रिसेंटली जो पहला Expansion किया था कंपनी ने वो मई में कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे दोस्तों उसका भी इंपैक्ट आपको रेवेन्यू में आते दिखेगा, लेकिन यहाँ पे फर्दर Expansion जो है जारी रहता हुआ दिखेगा आपको। तो दोस्तों यहाँ पे जो Expansion हो रहा है देखिए लैंड पार्सल इस टाइम पे गुजरात के अंदर ले रखा है इसने। यहाँ पे जो साइट का प्रिपरेशन हो रहा है इस टाइम पे सिविल वर्क के लिए, ये स्टार्ट हो चुका है नई साइट में। तो ये दोस्तों खाली आर्टिस्टिक इंप्रेशन है यहाँ पे किस तरह की Facility दिखेगी यहाँ पे। तो इस तरीके से आप अंदाजा लगा सकते हैं कितने शानदार तरीके से यहाँ पे कंपनी Expansion कर रही है। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में दोस्तों चेकआउट करते हैं यहाँ पे investment का यहाँ पे रैशनल। यहाँ पे अगर आप देखें कंपनी की स्ट्रॉन्ग लीडरशिप है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रीजन है इस टाइम पे इस कंपनी में अगर आप बाय करना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे इसकी बाकी की ग्रुप की कंपनियाँ जो चाहे केपी एनर्जी होगी या उसके अलावा केपीआई ग्रीन हो गई, सबने काफ़ी शानदार तरीके से परफॉर्म किया पास्ट में भी। तो यहाँ पे दोस्तों कंपनी के प्रमोटर है डॉक्टर फारूक भाई पटेल, इन्होंने काफ़ी शानदार तरीके से इस पूरे ग्रुप को बढ़ा रखा है आगे। तो यहाँ पे इनकी लीडरशिप काफ़ी शानदार तरीके से एक एक्सपीरियंस प्रोवाइड कर रही है और फ्यूचर में भी ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगी। सॉलिड ट्रैक रिकॉर्ड है दोस्तों इनका इस टाइम पे renewable energy के सेगमेंट पे, तो ये कंपनी को एक एक्स्ट्रा एडवांटेज देता है। इसके अलावा कंपनी के पास दोस्तों इस टाइम पे करंटली रोबस्ट एग्जीक्यूशन की कैपेबिलिटीज़ है। कंपनी अपने प्रोडक्ट्स को काफ़ी शानदार तरीके से पूरा करती है। तो ये भी एक मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में दोस्तों, खासकर इंजीनियरिंग सेक्टर में काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है कि आप जितने भी प्रोजेक्ट्स को लेते हैं उनको किस हिसाब से कंप्लीट करते हैं और टाइमली मैनर पे कंप्लीट करते हैं कि नहीं। तो यहाँ पे सिग्निफिकेंट मैन्युफैक्चरिंग Facility है इसकी वडोदरा में, जैसे मैंने आपको बताया, और प्लान है कंपनी के Expansion का, यहाँ पे लगातार Expansion भी चल रहा है। KP Green Engineering इस टाइम पे दोस्तों शोकेस कर रही है अपनी स्ट्रॉन्ग एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटीज़ को अपनी ग्रोथ पोटेंशियल के थ्रू। यहाँ पे क्लियरली इसकी ग्रोथ में दिख रहा है कि कितने शानदार तरीके से कंपनी अपने प्लान्स को एग्जीक्यूट कर पा रही है।
इसके अलावा कंपनी का दोस्तों कंसिस्टेंट यहाँ पे फाइनेंशियल परफॉर्मेंस रहा है, जो मैं आपको आगे चेकआउट कराऊंगा। यहाँ पे कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट काफ़ी शानदार तरीके से इंक्रीज हो रहा है। यहाँ पे डाइवर्सिफाइड बिजनेस स्ट्रेटेजी कंपनी की, पहले ही मैंने आपको दिखाया कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में है। तो यहाँ पे इसका पोर्टफोलियो आगे जाके और एक्सपेंड होने वाला है, क्योंकि कंपनी नए प्रोडक्ट्स को लॉन्च करने वाली है। और यहाँ पे इसके अंदर दोस्तों इंक्लूड होते हैं हाई डिमांड के प्रोडक्ट्स भी, जो एनहांस करेंगे कंपनी की ऑपरेशनल एफिशिएंसी को। और साथ में आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कितने बड़े बड़े क्लाइंट्स इसके साथ काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको इससे पता चलता है कि कंपनी का फोकस रहता है यहाँ पे क्लाइंट के सेटिस्फैक्शन पे, तो अभी इतने बड़े क्लाइंट्स को कंपनी रिटेन कर पा रही है। तो ये दोस्तों कुछ बेसिक देखिए investment के इस कंपनी में कारण थे। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में हम चेकआउट करते हैं इसके फाइनेंशियल, जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है दोस्तों, क्योंकि कंपनी अगर फाइनेंशियल परफॉर्मेंस अच्छा देती है तो लॉन्ग टर्म में काफ़ी बड़े तरीके से उसकी ग्रोथ हो सकती है। तो जैसा आपको पता होना चाहिए दोस्तों, एक एस एम ई स्टॉक है। यहाँ पे अगर आप देखें किस हिसाब से देखें हाफ ईयरली बेस पे इसके रेवेन्यू ग्रो हुए हैं, तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दे रखे हैं H two F R twenty four को H two F R twenty three से मिला रखा है। तो यहाँ पे दोस्तों फिफ्टी टू करोड़ से देखें हाफ ईयरली बेस पे H two F R twenty four में टू फोर्टी फाइव करोड़ कंपनी के रेवेन्यू बढ़ गए थे। तो वाई वाई बेस पे दोस्तों अगर आप देखें इंक्रीज था करीबन थ्री सिक्सटी फाइव परसेंट का, काफ़ी तगड़ा इंक्रीज है दोस्तों इस टाइम पे कंपनी के रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में इस टाइम पे हाफ ईयरली बेस पे। अब दोस्तों यहाँ पे अगर एबिटा को देखें तो एबिटा में भी काफ़ी तगड़ा इंक्रीज है, यहाँ पे नाइन करोड़ से थर्टी सिक्स करोड़ हो गया है हाफ ईयरली बेस पे, टू एट्टी एट परसेंट का इंक्रीज है। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में भी काफ़ी शानदार इंक्रीज है, फाइव करोड़ से हाफ ईयरली बेस पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ट्वेंटी फोर करोड़ हो गया था, जिसमें आपको करीबन थ्री एट्टी परसेंट का जंप दिखेगा। अब ये तो दोस्तों मैंने आपको हाफ ईयरली बेस पे दिखाया है। अगर आप लोग प्योरली यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेस पे देखें कंपनी के यहाँ पे रेवेन्यू में कैसे जंप आया, तो वन हंड्रेड फोर्टीन करोड़ से थ्री फोर्टी नाइन करोड़ की कंपनी के रेवेन्यू हो गए ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी फोर में टू हंड्रेड फाइव परसेंट का जंप है, जो काफ़ी शानदार जंप है कंपनी के यहाँ पे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में। इसके अलावा यहाँ पे कंपनी के एबिटा में दोस्तों वन फिफ्टी थ्री परसेंट का जंप है एक साल के अंदर, एफ और ट्वेंटी थ्री में ट्वेंटी वन करोड़ के थे और यहाँ पे एफ और ट्वेंटी फोर में फिफ्टी फोर करोड़ के हो गए। इसके अलावा सिमिलरली दोस्तों आपको प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में भी काफ़ी शानदार इंक्रीज दिख रहा है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ट्वेल्व करोड़ से हो गए थर्टी फाइव करोड़, जिसमें एक साल के अंदर आपको वन नाइन्टी टू परसेंट का जंप दिख रहा है। तो आप लोग क्लियरली कह सकते हैं यहाँ पे काफ़ी एक्स्ट्राऑर्डिनरी तरीके से कंपनी ग्रो करी है। यहाँ पे देखिए थ्री सिक्सटी सिक्स परसेंट के हिसाब से हाफ ईयरली बेस पे कंपनी के यहाँ पे रेवेन्यू ग्रो किए हैं, यहाँ पे थ्री एट्टी वन परसेंट के हिसाब से यहाँ पे कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ग्रो किया है और यहाँ पे कंपनी का अर्निंग पर शेयर जिसके कारण थ्री सिक्सटी फोर परसेंट के हिसाब से इंक्रीज हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों इस तरह की कंपनियों में यही फायदा रहता है। यहाँ पे देखिए वैल्यूएशन अगर थोड़ा सा हायर साइड को भी चली जाए, लेकिन यहाँ पे ग्रोथ इतनी तेज होती है कि अगर आप फ्यूचर की ग्रोथ को देखते हुए वैल्यूएशन देखेंगे तो आपको यहाँ पे एक्सपेंसिव नहीं दिखेंगे। तो ये दोस्तों मैंने आपको कंपनी का फाइनेंशियल परफॉर्मेंस चेकआउट कराया हाफ ईयरली बेस पे और ईयर ऑन ईयर बेस पे एफ और ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी फोर में। अब मैं आपको कुछ और इंपॉर्टेंट डिटेल चेकआउट कराता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखिए over the years financial performance कैसा रहा है तो हम पिछले तीन साल का देखते हैं तो टोटल इनकम दोस्तों किस हिसाब से कंपनी की शानदार तरीके से बढ़ी है। एफ और ट्वेंटी टू में सेवेंटी एट करोड़ की थी, अगले साल जंप करके वन फोर्टीन करोड़ की हुई और इसके बाद आपको ट्वेंटी फोर में और भी तगड़ा जंप दिख रहा है थ्री फिफ्टी वन करोड़ का। सिमिलरली अगर आप एबिटा देखें टेन करोड़ से बढ़ के देखिए अगले साल ट्वेंटी वन करोड़ के हुए और ट्वेंटी फोर में फिफ्टी फोर करोड़ के हो गए।
प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में भी इसी तरह का शानदार जंप दिख रहा है। यहाँ पे देखिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स फोर करोड़ से इंक्रीज होकर ट्वेंटी टू में, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री में ट्वेल्व करोड़ हुए, ट्वेंटी फोर में थर्टी फाइव करोड़ हो गए। ह्यूज इंक्रीज दिख रहा है यहाँ पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में भी, जिसके कारण दोस्तों अर्निंग पर शेयर जो कंपनी का देखिए one point two nine rupees से इंक्रीज होकर करंटली यहाँ पे नाइन पॉइंट सेवन रुपीज़ का हो चुका है। और अर्निंग पर शेयर मुझे लगता है इस हिसाब से कंपनी का आपको आगे भी इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में चेकआउट करते हैं दोस्तों यहाँ पे रेशियोज कंपनी के कुछ की रेशियोज। यहाँ पे अगर आप देखें कंपनी के इस टाइम पे करंट रेशियो है जो ये 1.2 से इंक्रीज होकर 2.9 हो गया है 23 24 में। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो 6 से इंक्रीज होकर यहाँ पे आपको 11 टाइम्स होता हुआ दिख रहा है। इसके अलावा यहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो दोस्तों यहाँ पे बेटर होता हुआ दिख रहा है। पहले से देखिए डेट की कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन यहाँ पे 0.54 से यहाँ पे आपको घट के 0.14 होता दिख रहा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो टोटल आउटसाइड लाइबिलिटी है नेटवर्थ के मुकाबले, इसमें भी देखिए काफ़ी बड़े तरीके से डिक्रीज आया है। यहाँ पे लाइबिलिटी 1.9 थी जो, तो ये 1.9 टाइम से यहाँ पे 0.55 टाइम्स हो चुकी है। तो मैंने आपको कुछ की रेशियो चेकआउट कराया है। अब मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में लेकर चलता हूँ। नेक्स्ट पार्ट में दोस्तों यहाँ पे चेकआउट करते हैं एफ वाई ट्वेंटी फोर की जो फाइनेंशियल अपडेट्स हैं, इसमें यहाँ पे कंपनी ने क्या क्या रखा है। तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको पहले चेकआउट कराया, काफ़ी शानदार तरीके से कंपनी ने ग्रोथ करके दिखाई है 206% की यहाँ पे अपने रेवेन्यूज में, जो प्रीवियस ईयर के मुकाबले काफ़ी शानदार जंप है। इसके अलावा जो एबिटा ग्रो है 153% के हिसाब से ग्रो है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यहाँ पे बढ़ा है 192% के हिसाब से और ईपीएस जिसके कारण रीच हो चुका है नाइन पॉइंट सेवन जीरो रुपीज़। तो ये अपडेट्स आपको अपने दिमाग में रखनी है, क्योंकि ये अपडेट्स आपको बताती हैं कि यहाँ पे कंपनी काफ़ी शानदार तरीके से ग्रो कर रही है। अब दोस्तों मैं आपको लेकर चलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको चेकआउट करता हूँ रिसेंटली कंपनी ने यहाँ पे जो अपने नए ऑर्डर्स की अपडेट दी थी, जो कंपनी ने रिसेंटली नए ऑर्डर जीते हैं वो किस हिसाब से दिखते हैं। तो कुछ महीने पहले की दोस्तों अपडेट है। यहाँ पे कंपनी को जो नए ऑर्डर इस टाइम पे रिसीव हुए हैं ये थ्री फिफ्टी वन करोड़ के हैं। इसके अलावा यहाँ पे इसके अंदर इंक्लूडेड है दोस्तों जो सोलर प्रोजेक्ट्स के ऑर्डर है, यहाँ पे करीबन टू हंड्रेड ट्वेल्व करोड़ के हैं। इसके अंदर इंक्लूडेड है देखिए फिक्स टिल्ट के मॉड्यूल के जो प्रोजेक्ट्स हैं, यहाँ पे माउंटिंग स्ट्रक्चर के, यहाँ पे कंपनी सप्लाई करेगी tracker type module mounting structures और यहाँ पे स्ट्रक्चरल पार्ट्स को इनके। इसके अलावा कंपनी यहाँ पे स्टैब्लिश करेगी ट्रांसमिशन लाइन टावर्स को, जो वर्थ होंगे यहाँ पे करीबन seventy nine point five zero crore के। इसके अंदर इंक्लूडेड है दोस्तों इक्विपमेंट इस टाइम पे टू ट्वेंटी किलो वोल्ट से लेकर यहाँ पे करीबन four hundred kilo volt tower material के। इसके अलावा आपको यहाँ पे थर्टी थ्री किलो वोल्ट से लेकर सिक्सटी थ्री किलो वोल्ट का सबस्टेशन इक्विपमेंट स्ट्रक्चर भी दिखेगा। यहाँ पे हार्डवेयर हो गया, केबल ट्रेज हो गई, जी आई स्ट्रिप मटेरियल हो गया या जी आई स्ट्रक्चर हो गया आइसोलेटर्स के लिए, इनके ऊपर भी कंपनी काम करती हुई दिखेगी। इसके अलावा दोस्तों कंपनी को यहाँ पे अगस्त के अंदर भी देखिए फिफ्टी टू करोड़ का और नया ऑर्डर मिला है, तो ये भी आपको अपने ध्यान में रखना है। तो ये ऑर्डर बुक के हिसाब से मैंने आपको कुछ नई अपडेट दिखाई। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में हम चेकआउट करते हैं कंपनी के वैल्यूएशंस और यहाँ पे किस हिसाब से देखिए आपको ग्रोथ भी देखने को मिली है। तो करंटली दोस्तों कंपनी की जो मार्केट कैप है टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड करोड़ की है, अभी भी एक स्मॉल कैप कंपनी है, तो यहाँ पे भी काफ़ी तगड़ा ग्रोथ का स्कोप है। स्टॉक का भी आपको सिक्सटी सिक्स का दिखेगा, थोड़ा सा एक्सपेंसिव दिखेगा, लेकिन यहाँ पे अगर आप इंडस्ट्री का भी देखेंगे फोर्टी फोर का है। तो यहाँ पे दोस्तों जिस हिसाब से कंपनी ग्रो कर रही है मुझे लगता नहीं वैल्यूएशन एक्सपेंसिव है और रिसेंटली यहाँ पे कंपनी में काफ़ी बढ़िया तरीके से आपको करेक्शन या डिप देखने को मिला है। तो ये दोस्तों यहाँ पे investment करने की काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है, जो मैं आपको टेक्निकल चार्ट्स में आगे चेकआउट कराऊंगा।
यहाँ पे अगर आप रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखें 104 का है, रिटर्न ऑन इक्विटी 109% का है। यहाँ पे साथ में पिछले तीन साल की दोस्तों सेल्स ग्रोथ 108% की है। यहाँ पे पिछले तीन साल की जो प्रॉफिट ग्रोथ है 182% की है। और जैसे मैंने आपको दिखाया कंपनी काफ़ी शानदार तरीके से करीबन साढ़े छः गुना अपनी कैपेसिटी को बढ़ाने वाली है। तो यहाँ पे कैपेसिटी बढ़ेगी दोस्तों तो फ्यूचर की ग्रोथ के लिए कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होगा। तो ये जो आपको ग्रोथ दिख रही है ये आगे जाके आपको और भी बढ़िया तरीके से एक्सटेंड होती दिख सकती है। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि वैल्यूएशंस मुझे फ्यूचर की ग्रोथ को देखते हुए एक्सपेंसिव नहीं लगते हैं। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में हम चेकआउट करते हैं कंपनी की Balance sheet को। यहाँ पे दोस्तों Balance sheet भी काफ़ी हेल्दी दिखती है। कंपनी के रिजर्व देखिए लगातार इंक्रीज हुए हैं, लेकिन यहाँ पे जो सबसे तगड़ा जंप आया मार्च ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी फोर में आया। यहाँ पे कंपनी के रिजर्व थर्टी टू करोड़ से इंक्रीज होकर टू फोर्टी टू करोड़ के हो गए। इसके अलावा कंपनी की जो बोरिंग्स है दोस्तों लगातार घट रही है, देखिए एटीन करोड़ से थर्टी सेवन करोड़ की हो गई है। इसके अलावा कंपनी की बोरिंग्स में दोस्तों स्लाइट इंक्रीज आया, देखिए एटीन करोड़ से थर्टी सेवन करोड़ का हुआ है, लेकिन यहाँ पे अगर आप रिजर्व देखें काफ़ी तगड़े हैं, तो बोरिंग के हिसाब से डरने की कोई भी जरूरत नहीं है। इसके अलावा कंपनी के फिक्स एसेट लगातार बढ़े हैं तो काफ़ी पॉजिटिव बात है। ट्वेंटी टू में सेवनटीन करोड़ के थे, फिर ट्वेंटी करोड़ के हुए और करंटली ट्वेंटी सेवन करोड़ के हो गए। इसके अलावा आपको देखिए सी डब्ल्यू I P दिखेगा यहाँ पे करीबन फाइव करोड़ के आसपास का, तो ये भी काफ़ी पॉजिटिव है कंपनी के लिए। नेक्स्ट पार्ट में हम चेकआउट करते हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न को। तो यहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग दोस्तों काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, sixty six point five nine percent की है। यहाँ पे एफ I S की holding seven point six one percent की है और डी I S की holding one point three eight percent की है। इसके अलावा यहाँ पे पब्लिक की होल्डिंग ट्वेंटी फोर परसेंट की है। Total number of share holders दोस्तों कम ही है इस टाइम पे कंपनी में, ये छोटी साइज की कंपनी है। टोटल नंबर ऑफ जो शेयर होल्डर्स हैं थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड थर्टीन के आसपास है। इसके अलावा दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि एस एम ई स्टॉक है, तो यहाँ पे कंपनी दोस्तों करंटली जो काम करती है देखिए इस फील्ड में यहाँ पे ये पॉसिबिलिटी है क्योंकि renewable energy की फील्ड में कि आपको एच वन के रिजल्ट उतने पावरफुल ना देखे एच टू के मुकाबले, तो इसीलिए आप अगर इस तरह की कंपनी में बाय करते हैं तो आपको यहाँ पे लॉन्ग टर्म का विजन रखना है। अब दोस्तों मैं आपको लेकर चलता हूँ लास्ट पार्ट में, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है कंपनी के टेक्निकल चार्ट्स। तो टेक्निकल चार्ट्स में दोस्तों आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पे अप्रैल के आसपास काफ़ी शानदार तरीके से ब्रेकआउट देने के बाद स्टॉक ने काफ़ी ऊपर के लेवल को टच किया था। ये लेवल थे करीबन यहाँ पे सेवन ट्वेंटी के आसपास के। इसके बाद स्टॉक ने करेक्शन दिखाया है और बार बार आके स्टॉक एक इंपॉर्टेंट लेवल पे यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है। ये लेवल दोस्तों यहाँ पे करीबन फाइव हंड्रेड के आसपास के हैं। अगर आप देखिए सबसे पहले स्टॉक ने यहाँ पे मई के आसपास इस इंपॉर्टेंट लेवल पे सपोर्ट लिया था। इसके बाद दोबारा से दोस्तों यहाँ पे जून के आसपास स्टॉक आपको यहीं पर से सपोर्ट लेता हुआ दिख रहा है। इसके बाद स्टॉक ने पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया था, लेकिन दोबारा से एक इंपॉर्टेंट ऊपर के लेवल से स्टॉक ने करेक्शन दिखाने की शुरुआत की थी। इसके बाद दोस्तों स्टॉक ने देखे एक और बार फिर से अगस्त के आसपास इसी इंपॉर्टेंट लेवल पे आके सपोर्ट लिया है। तो यहाँ पर दोस्तों पूरी पॉसिबिलिटी लग रही थी कि स्टॉक इस लेवल को तोड़ेगा नहीं और इस लेवल पे लगातार सपोर्ट लेते हुए ऊपर की तरफ को आएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा है क्लियरली सितंबर के आसपास स्टॉक ने सपोर्ट लेवल को तोड़ दिया है और करंटली स्टॉक यहाँ पे 500 के नीचे के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। तो अगर आप इस लेवल को लें तो यहाँ पे करंटली जो लेवल चल रहा है फोर सेवेंटी सेवन का है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको स्टॉक में तब तक एंटर नहीं करना है जब तक स्टॉक दोबारा से देखें 500 की रेंज के ऊपर क्लोजिंग देने की शुरुआत नहीं करता है। अब यहाँ पे दोस्तों अगर आप ट्रेंड लाइन के हिसाब से देखें तो ट्रेंड लाइन भी क्लियरली दिखा रही है कि ऊपर भी एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। यहाँ पे स्टॉक बार बार आता है और रेजिस्टेंस लेके वहाँ से आपको ब्रेकडाउन देता है। तो ये चीज़ दोस्तों हमने मई में भी देखी, स्टॉक ने देखी इंपॉर्टेंट ऊपर के लेवल से यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया इस ट्रेंड लाइन का। इसके बाद दोबारा से स्टॉक ने इस ट्रेंड लाइन को टेस्ट किया, यहाँ पे करीबन जून के आसपास, और यहाँ पे आपको एक और इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस दिखा। तो यहाँ पे दोस्तों जून में कई बार इस लेवल को टच करते हुए स्टॉक ने करेक्शन दिखाया। यहाँ पे जुलाई में एक और बार स्टॉक ने स्टैंड लाइन पे रेजिस्टेंस लिया और बार बार जब भी स्टॉक स्टैंड लाइन को अप्रोच करता है तो आपको देखिए नया ब्रेकडाउन आता दिखता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे करीबन सितंबर के आसपास देखिए स्टॉक ने दोबारा से स्टैंड लाइन का यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया और स्टॉक ने उसके बाद नया ब्रेकडाउन दिया है फाइव हंड्रेड के नीचे के लेवल का। तो करंटली दोस्तों स्टॉक के वैल्यूएशन देखिए पहले से काफ़ी बेटर हो गए हैं क्योंकि ऊपर से करेक्शन आ रहा है और जैसे मैंने आपको दिखाया कंपनी काफ़ी फास्ट स्पीड से ग्रो करी है। तो यहाँ पे एक बार के रिजल्ट के बाद आपको वैल्यूएशन में बहुत ज़्यादा चेंज आता हुआ दिखेगा। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट लेवल आपको ध्यान में रखना है क्योंकि कभी भी दोस्तों इस तरह के देखिए इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक होते हैं, उसके बाद आपको एकदम से जंप करके बाय नहीं करना है। यहाँ पे जब तक स्टॉक दोबारा से फाइव हंड्रेड के लेवल पर क्लोजिंग देने की शुरुआत नहीं करता है, या अगर आप ट्रेंड लाइन के हिसाब से भी देखें तो करीबन दोस्तों इंपॉर्टेंट लेवल आएंगे फाइव टेन फाइव फिफ्टीन के आसपास के। उसके बाद अगर स्टॉक यहाँ से ऊपर का मोमेंटम दिखाता है तो वो काफ़ी बढ़िया मौका होगा स्टॉक में एंट्री लेने का। जैसे मैंने आपको बताया स्टॉक अच्छा खासा करेक्शन दिखा चुका है दोस्तों। स्टॉक ने देखिए जब गिरने की शुरुआत की थी सबसे पहले ऊपर के ऑल टाइम हाई लेवल को टच करते हुए जो सेवन ट्वेंटी के लेवल है, तब से स्टॉक का प्राइस गिर के यहाँ पे फाइव हंड्रेड के आसपास आ गया था, लेकिन अब स्टॉक का प्राइस यहाँ पे फोर सेवेंटी सेवन पे आ चुका है। तो इतने डिक्लाइन के बाद दोस्तों यहाँ से मुझे लगता है स्टॉक का बॉटम बन सकता है और यहाँ पे आपको दोबारा से वॉल्यूम के साथ बाइंग मौजूद दिख सकती है। अभी दोस्तों अगर आप सितंबर में देखें तो आपको हल्के हल्के देखिए वॉल्यूम के स्पर्ट बनते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे आपको अगस्त में थोड़ी सी वॉल्यूम आती दिखी थी, यहाँ पे सितंबर के पास भी हल्की हल्की वॉल्यूम आ रही है, लेकिन अभी भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम के साथ बाइंग आती हुई दिख रही है। लेकिन अगर आप लोग दोस्तों पास में चले जाएँ तो पास में आपको क्लियरली दिखेगा यहाँ पे फोर सेवेंटी से फोर सिक्सटी की रेंज में स्टॉक में वॉल्यूम के साथ बाइंग आई है। तो यहाँ पे दोबारा से दोस्तों आपको इसी लेवल से स्टॉक में बाइंग मौजूद दिख सकती है। जैसा मैं आपको पहले भी कई बार बता चुका हूँ, आपको तब तक बाय नहीं करनी है जब तक इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पे ब्रेक नहीं होते हैं। और यहाँ पर दोस्तों इस तरह के स्टॉक देखिए थोड़े रिस्की भी होते हैं क्योंकि एस एम ई स्टॉक हैं। तो अगर आप इस तरह के स्टॉक्स में एंट्री करते हैं तो आपको अपनी खुद की स्टडी करनी है, उसके बाद अगर आप लोग को कन्विक्शन आता है तभी एंटर करना है। इस तरह की कंपनियों को दोस्तों अगर आप लॉन्ग टर्म में पेशेंटली होल्ड करेंगे, क्योंकि फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे हैं, यहाँ पे मैनेजमेंट भी काफ़ी शानदार है, तो लॉन्ग टर्म में काफ़ी बड़े तरीके से पॉजिटिव मोमेंटम दिखा सकती हैं। लेकिन यहाँ पे आपको पेशेंस रखनी पड़ेगी अगर आप करंट प्राइस से बाय करते हैं स्टॉक में। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको टेक्निकल चार्ट्स में इंपॉर्टेंट लेवल बता दिए, मैंने आपको ऊपर की ट्रेंड लाइन भी दिखा दी जहाँ से बार बार स्टॉक रेजिस्टेंस ले रहा है, और यहाँ पे मुझे नियर टर्म में जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल लगते हैं फाइव हंड्रेड के आसपास के, ये भी चेकआउट करा दिए। अब आपको तब तक वेट करना है जब तक स्टॉक लगातार इन लेवल के ऊपर क्लोजिंग देने की शुरुआत नहीं करता है। तो ये दोस्तों आज का हमारा इंपॉर्टेंट स्टॉक था। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग को आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोग को आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching guys, take care.